My next question is change हमको यहाँ change करना है 3 3 hectometer and 3 आपका decameter को किस में convert करना है मिटर में convert करना है तो सबसे पहले हम क्या करेंगे यहाँ पर आपका इसको convert कर लेंगे और convert कैसे करेंगे देखिए Now we know 1 hectometer equal to 100 meter और 1 decameter equal to 10 meter अब यहाँ पर देख लेंगे मिटर में convert करना है तो 100 से कर देंगे प्लस 3 300 प्लस 30 तो 330 meter यहाँ पर मिटर दे रखा है मिली मिटर को किस में convert करना है मिली मिटर में convert करना है तो we know 1 meter 1 meter equal to 1000 mm अब यहाँ solve करेंगे यह meter है तो हम लिखेंगे 8 into 1000 प्लस 56 मिली मिटर यह अल्लेड ही दे रखा है 8000 प्लस 56 8000 में 56 एड कर लेंगे 6 हुए यह यह एड में यह यह तो खिसे ट नव ज यह तो है 8 06 8 0 5 6 8 0 5 6 8 0 57 मिली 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 शुट्वम करते यह ता टूशं कर प्लस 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 टो अंच्त्रों सबसे पहले हम बता दे रहे हैं यहाँ पर लैंट सबसे पहले हम लिखते हैं तो लैंट ओफ वायर कितने मिटर वायर उसने खरीदा बाई लेक्ट्रीशन इक्वाल टू फाइव हंड्रेड मिटर अब उसने क्या करा टोटल जो सॉल्ड गया मतलब जो सोल्ड उसने क्या टोटल जो उसने बेचा वो लिखा तो टोटल लैंट ओफ वायर बाई लेक्ट्रीशन तो उनने हमने 43 मिटर और 75 cm एक को दिया प्लस 158 मिटर और आपको 500 cm डूसरे कस्टूमर को दिया तो वी विल एट यह हम मिटर को एक कॉलम में अर्च करते हैं और सेंटीमिटर को एक कॉलम में अर्च करते हैं तो यह में मिटर को यह 5 7 और 5 12 वन केरी एट और 9 9 10 12 वन केरी 4555 10 वन केरी 2 तो 202 मिटर 25 सेंटीमेटर उसने क्या किया उसने दोनों कस्टुमर को दे दिया अब उसके पास कितना बचा तो लैंट लैंट ओफ वायर लाफ्ट तो हम क्या करेंगे टोटल उसके पास कितनी इतनी माइनस कर देंगे जो उसने सॉल्ड किये अब हम यह माइनस कर देंगे 525 25 फाइब 9 माइनस तू 7 यहां पर 9 माइनस तू 7 9 और यहां 4 माइनस तू 4 तो यहां जाएगा 4 297 मिटर और 75 सेंटीमेटर ओके थेंक्यू वेरी मच्छ 26 माइनस तू 9 और यहां 5 5 10 माइनस το